इस्लाम का इतिहास हमेशा से ही ऐसे महान व्यक्तियों से भरा हुआ है जिन्होंने न केवल अपने समुदाय बल्कि पूरी दुनिया को दिशा दी है। ये लोग न केवल धार्मिक दृष्टिकोण से बल्कि अपने कर्म, सेवा और अदब से भी दुनिया के लिए रोल मॉडल बने। तो आज की इस वीडियो में कुछ खास Muslim role models के बारे में जानने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। हज़रत मोहम्मद द ग्रेटेस्ट आइडियल। मुस्लिम समाज में अगर किसी का नाम सबसे पहले लिया जाता है तो वो है हज़रत मोहम्मद का। पैगंबर मोहम्मद सिर्फ इस्लाम के नबी नहीं थे बल्कि वो इंसानियत के लिए एक बेहतरीन रोल मॉडल थे। उनकी सीरत में अदब, ईमानदारी, सब्र और रहमत का दरिया बहता था। उनकी हर बात, हर अमल आज भी लोगों के लिए रहनुमा है। उनका फरमान था, अखलाक और इंसाफ में काम लेना इंसान का असली जेवर है। वो हमेशा इंसानों के हकूक की बात करते थे, चाहे वो मर्द हो या औरत, अमीर हो या गरीब। उन्होंने सिखाया कि सभी इंसान अल्लाह के बंदे हैं, उनका फ़र्ज़ एक दूसरे का ख्याल रखना है। हज़रत अली। हज़रत अली रज़ी न सिर्फ इस्लाम के चौथे खलीफा थे बल्कि उनके अदल और इल्म का कोई मुकाबला नहीं था। वो इस्लामी फ़िक़्ह के ग्रेट स्कॉलर थे। उनके फैसले हमेशा नज़ीर बने और अपने अमल से ये साबित करते थे कि इंसानियत के खिदमत ही सबसे बड़ा मकसद होना चाहिए। उनका ये कहना कि इल्म हर मोमिन पर फ़र्ज़ है, इस्लाम में शिक्षा की अहमियत को बयां करता है। उन्होंने हमेशा इल्म और तालीम को बढ़ावा दिया और उनकी पूरी ज़िंदगी इसे अमल में लाने के लिए समर्पित कर दी। मलाला यूसुफज़ई। मॉडर्न टाइम की ऐसी शख्सियत जो पूरी दुनिया के लिए प्रेरणा बनी है वो है मलाला यूसुफज़ई। पाकिस्तान की इस युवा लड़की ने तालीम के हक में अपनी आवाज़ उठाई और तालिबान के खिलाफ संघर्ष किया। मलाला के जज्बे और हिम्मत ने साबित कर दिया कि इस्लाम तामील और इल्म को कितनी अहमियत देता है। वैसे आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।